Hello everyone, once again welcome to Untold Concepts. I hope you are happy and healthy. I know कि आप लोगों को बहुत गुस्सा आ रहा होगा कि सर आप लोग कहाँ थे इतने दिन से, है ना, कि तीन चार दिन हो गए कोई वीडियो नहीं, कुछ लाइव क्लास नहीं, कुछ नहीं, ठीक है। तो देखो अभी प्रॉपर सेटअप नहीं हो पाया। मैंने आपको बोला था कि मैंने जैसे कि लोकेशन चेंज करी थी, राइट, तो प्रॉपर अभी सेटअप नहीं हो पाया था। एक मतलब लाइट मैं ले आया था तो वो थोड़ी सही से नहीं हो पा रही थी, ठीक है, तो फिर वो एक्सचेंज करनी पड़ी। और अभी भी आपको दिख रहा होगा कि मैंने अभी सिर्फ बल्ब ही ऑन कर रखा है, ठीक है, और वो आपको यहाँ पे ये चमक रहा होगा, आई बात समझ में, वो यहाँ पे चमक रहा होगा। तो अभी प्रॉपर नहीं हो पाया। आपने देखा होगा कि बोर्ड भी आपको शायद फ्रेम ऐसे दिख रहा होगा, बता देना कितना फ्रेम सही है, किसे और क्लोज लाऊं, वैसे तो ये सही होगा मेरे हिसाब से, ठीक है। अब देखो यहाँ पे लाइव क्लास इसलिए नहीं हो पा रही है क्योंकि यहाँ नॉइज काफ़ी है। लाइव क्लास दूंगा तो ये माइक को सप्रेस नहीं कर पाता, क्योंकि हम जो लाइव करते थे वो थर्ड पार्टी ऐप से करते थे, स्ट्रीम लैब नाम आपने सुना होगा, तो उसमें ये माइक काम नहीं कर रहा है, I don't know क्यों नहीं कर रहा है, ठीक है, उतनी टेक्निकल नहीं कर सकते हम। अब यहाँ पे नॉइज भी काफ़ी रहता है, इसलिए मैंने बोला कि अभी लाइव क्लास को देखते हैं कैसा सीन होता है, ठीक है। भले आप लोगों ने बोला था कि सर आप स्टार्ट कर लो, हम मैनेज कर लेंगे, राइट, लेकिन फिर भी एक थोड़ी बहुत सही तो होना ही चाहिए चीज़ें, है ना, क्योंकि हम पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। भले माहौल कैसा भी हो, हमें माहौल बनाना पड़ता है, है ना, माहौल तो हमें बनाना पड़ता है। चीज़ें तो बहुत सारी चीज़ें हमारे अगेंस्ट हो जाएंगी, लेकिन हमें उसी हिसाब से अपने आप को भी उस तरह से प्रिपेयर करना पड़ता है, राइट। तो फिर भी मैं आज भी वीडियो बनाने के मूड में नहीं था, लेकिन मैंने सोचा आपको कुछ ना कुछ तो देना ही चाहिए, राइट। काफ़ी टाइम हो गया, एक फ्लो टाइप का बन जाता है, ठीक है। I hope कि इससे पहले आप लोग ने पूरा रिवाइज कर लिया होगा, पूरा अच्छे से कर लिया होगा। कोई भी आपका सजेशन होगा एक बार जरूर बता देना यहाँ के बारे में कि ये मतलब बोर्ड वोर्ड सब फ्रेम रेट ये सब मतलब फ्रेम का जो साइज वगैरह इतना सही है कि और क्लोज या दूर करना है, ठीक है, क्योंकि ये मैं अपने लिए नहीं कर रहा हूँ, ये आपके लिए कर रहा हूँ। तो अगर चीज़ें आपके अकॉर्डिंग होंगी तो I think ज़्यादा बेटर होगा, है ना, क्योंकि ये आपके लिए है, ठीक है, मेरे उसमें कुछ है नहीं, इसलिए ये आपके हिसाब से ही मैं हर चीज़ करने की कोशिश करता हूँ। तो आज जैसा कि आपको हमें पत, आपको पता है अभी तक हमने कई सारे मैथ में कर लिए हैं जो क्लास नाइन्थ वाले होंगे, राइट। उसमें लास्ट क्लास में मैं भी भूल गया, चार पाँच दिन हो गए ना, ठीक है। क्या करा था लास्ट क्लास में, प्रॉफिट एंड लॉस ही हमारा चल रहा था, उस पर हमने क्वेश्चन वगैरह भी करे थे। बाद में तो हम बिल्कुल खतरनाक ही क्वेश्चन करने वाले हैं, एक बार कॉन्सेप्ट पूरा हो जाए, देखो एक बार मैथ के कॉन्सेप्ट पूरे हो जाएंगे ना, उसके बाद आपको रियलाइज होगा। जब मैं आपको कोई भी क्वेश्चन करवाऊंगा और आपको इजीली उसे कर लोगे, तब आपको लगेगा कि हाँ हमने ऐसा क्यों करा, ठीक है, क्योंकि उसके बाद हम बिल्कुल फोकस होके क्वेश्चन पे ही हम करने वाले हैं, पूरा काम करने वाले हैं, राइट। तो आज मुझे आपको थोड़ी वर्क एंड टाइम, जो कि आपने बोला था time and work बोलो, वर्क एंड टाइम बोलो, ठीक है, कि सर उसे बता दो, तो उसी में आज थोड़ी स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। अभी मतलब I think मैं उतनी एनर्जी आपको नहीं दे पा रहा हूँ क्योंकि हो जाता है, ठीक है, क्योंकि एनवायरनमेंट जब एकदम से चेंज हो जाता है काफ़ी टाइम से, तो थोड़ी हमें भी वो करना होता है, और मैं थोड़ी बिजी भी अब हो गया हूँ, ठीक है। तो फिर भी मैं आपके लिए टाइम निकाल लूंगा, आपको वीडियो तो हर दिन मिल ही जाएगी, ठीक है, क्योंकि Untold Concepts हमेशा आपके साथ है, राइट। यहाँ पे आपको थोड़ी बल्ब अभी चमक रहा होगा, नेक्स्ट वीडियो में ये मैं हटा दूंगा, ये रेक्टिफाई हो जाएगा। अभी देख लेना, जो यहाँ पे लिखा जाएगा उसे मैं बोल लूंगा, आप उसे सुन लेना, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज आपका वर्क एंड टाइम। ये तो सबने सुना होगा, ठीक है।
जो कि आपके सिलेबस में भी है, time and work. इससे पहले मुझे आपको वो करवाना था, क्या आ, क्या बोलते हैं उसको, सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट भी एक बार मैं चाह रहा था कि उसे फिनिश कर दूं, ठीक है, लेकिन आपने बोला नहीं सर time and work करवा दो, तो मैंने सोचा चलो एक बार time and Work ही करवा दूं, क्योंकि ये भी कहीं ना कहीं कंपेयरिंग क्वांटिटी से रिलेटेड है और profit and loss, simple interest वगैरह ये सब उसी से रिलेटेड है, जो कि हमारा कंपेयरिंग क्वांटिटीज चल रहा था। उसमें यूनिटरी मेथड हमने करा, यहाँ यूनिटरी मेथड से भी रिलेशन कुछ ना कुछ बन जाता है time and work का, ठीक है। और मुझे लग रहा है कि I think मैं अभी प्रॉपर फ्लो में नहीं बोल पा रहा हूँ, आपको भी लगेगा कि मैं प्रॉपर फ्लो में नहीं आ पा रहा हूँ अभी, ठीक है, क्योंकि एनवायरनमेंट अभी थोड़ी चेंज है, कुछ एक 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 दो दिन लगेंगे थोड़ी सही होने में चीज़ों को, ठीक है। तो तब तक के लिए आपको भी थोड़ी कोऑपरेट करना पड़ेगा। कुछ लोग तो बहुत ही ऐसे आग बन रखे हैं कि सर वीडियो कहाँ है, क्लास कहाँ है, है ना, हंस गया होगा वो जिस, जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। <laughs> चलो तो देखो time and work होता क्या है। टाइम तो सबको पता है, हाँ सर टाइम ऑब्वियसली पता होगा, वर्क भी सबको पता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको मान लो कि सिंपल सी बात है, मैंने आपको बोला कि आपको ये काम करना है, ठीक है, आप बोलोगे हाँ सर ठीक है हम कर लेंगे। अब यहाँ पे तीन चीजें आएंगी, ध्यान रखना। एक तो टाइम है, किसी भी काम को करने के लिए आपको टाइम चाहिए होता है, ठीक है। एक काम तो काम है, ठीक है, कितने टाइम में आप कितना काम कर रहे हो, ध्यान से सुनना, कितने टाइम में आप कितना काम कर रहे हो। इसको मैं यहाँ पे एक वर्ड लिखने वाला हूँ, या इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे इफिशियंसी। इफिशियंसी वर्ड तो सबने सुना होगा, इफिशियंसी का भी मार्कर भी सही से नहीं चल रहा है, ठीक है। इफिशियंसी मतलब क्या होती है, मान लो हम उसको अपनी क्षमता कह सकते हैं, काम करने की क्षमता, कैपेसिटी को मैं यहाँ पे इफिशियंसी कह सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे तीन चीजें होने वाली हैं, तीन चीजों के बारे में हम बात करने वाले हैं, टाइम, वर्क एंड इफिशियंसी, ठीक है। अब मैं यहाँ पे एक फॉर्मूला टाइप का लिख सकता हूँ, work is equal to time into efficiency. अभी चलने लग जाएगा थोड़ी देर, इफिशियंसी, ठीक है। Work is equal to time into efficiency, इसको ध्यान से समझना। मान लो मैं आपको बोल रहा हूं कि कोई भी काम हमें करना है, ठीक है, कि हम उसे कितने टाइम में कर रहे हैं, हम उसे कितने टाइम में कर रहे हैं, ठीक है, उसे हम क्या कहेंगे, उसकी एफिशिएंसी कहेंगे। या सिंपल आप कह सकते हो कोई भी आदमी एक दिन में कितना काम कर रहा है, या एक आवर में कितना काम कर रहा है, या एक मिनट में कितना काम कर रहा है, एक मिनट में, एक दिन में, एक आवर में जितना काम हो रहा है उसे आप उसकी एफिशिएंसी कह दोगे, राइट। अगर मैं आपको बोलूंगा कि आपको बीस पेजेस लिखने हैं, क्योंकि हम लिखने का ही काम कर रहे हैं, ठीक है, चल क्यों नहीं रहा यार, कि मैंने आपको बोला कि आपको बीस पेजेस लिखने हैं, ठीक है, ट्वेंटी पेजेस आपको लिख देने हैं, ठीक है। आप बोलोगे सर टाइम क्या है, ठीक है, ऑब्वियसली टाइम होगा। मैंने बोला ठीक है टाइम है आपके पास टू डेज, ठीक है, टू डेज के अंदर अंदर आपको क्या करना है, ट्वेंटी पेजेस को कंप्लीट कर लेना है, राइट। तो आप क्या करोगे, अब मैं अगर यहाँ से बोलूंगा कि आपको कितने दिन काम, क्योंकि डेज तो हमने टाइम हमने बोल दिया टू, ठीक है, और वर्क हमने बोल रखा है ट्वेंटी पेजेस। अब हमें यहाँ से निकालनी क्या, इफिशियंसी निकालनी। इफिशियंसी मतलब कि मेरी क्या इफिशियंसी होगी, क्या क्षमता होगी, किस हिसाब से मैं काम करूंगा कि मैं दो दिन में ट्वेंटी पेजेस लिख दूंगा। तो अगर इस फॉर्मूले से आप एफिशिएंसी इज इक्वल टू निकालोगे तो यहाँ एफिशिएंसी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, बोलो वर्क अपॉन टाइम हो जाएगा, वर्क अपॉन टाइम हो जाएगा। अब यहाँ से देखो एफिशिएंसी इज इक्वल टू यहाँ से आप क्या कर दोगे, twenty upon ten, sorry twenty upon two is equal to ten. तो यहाँ से आपको क्या पता चला, आपको क्या पता चला, ये आपका एक दिन का काम है, इफिशियंसी निकल गई कि आपने एक दिन में कितने पेज लिखे, दस पेज लिखे, ठीक है। अब ये मत बोल देना सर मैं एक दिन में पंद्रह दूसरे में पांच लिख लूंगा, वो अलग बात है, ठीक है। हम यहाँ पे इफिशियंसी की एक नॉर्मल एक जनरल वे में बात कर रहे हैं। ये चीज आपको समझ आ रही होगी कि work is equal to time into efficiency. Efficiency का मतलब है एक दिन में कितना काम हो रहा है, एक आवर में कितना काम हो रहा है, या एक मिनट में एक सेकंड में कितना काम हो रहा है, जिस चीज को क्वेश्चन में वहां पर रिलेट करा होगा, राइट। अब यहाँ पे देखो हमने फिर बोला कि ट्वेंटी पेज लिखना है, मैं आपको दो दिन लिखते हैं, तो आपकी इफिशियंसी क्या होगी, आपने किस रेट से काम करा होगा, ठीक है, कितनी स्पीड से आपने काम करा होगा। आपने बोला कि हाँ सर ठीक है सर, हमने एक दिन में दो, एक, एक दिन में हमने दस पेज लिखे, दो दिन में बीस पेज हो गए, मतलब आपका एक दिन का काम कितना हो गया, दस पेज। समझ में आ रहा है क्वेश्चन इस हिसाब से होंगे। आपका एक दिन का काम कितना हो गया, दस पेज हो गया, राइट। अब यहाँ पे अगर मैं इनको फॉर्मूला का भी लिख दूं यहाँ पे, ठीक है, चीजों को ध्यान से समझना, ठीक है। अब मैं अगर यहाँ पे आपसे बोल रहा हूं, एक फॉर्मूला तो हमारा बन गया यहाँ पे क्या, कहीं कहीं पे आपको देखो वर्क हमेशा फिक्स होगा, और वैसे वर्क तो लगभग फिक्स ही रहता है, ठीक है। आपको प्रॉपर बोला जाएगा कि इतना काम हो रहा है, ठीक है। जो चेंज होगा वो मेन चीज जो दिक्कत होगी वो एफिशिएंसी की होगी, ठीक है। एफिशिएंसी कम या ज्यादा हो सकती है। मान लो दो आदमी है, एक आदमी किसी काम को दो दिन में कर रहा है और दूसरा आदमी उसी काम को तीन दिन में कर रहा है। मेरी बात समझ पा रहे हो? दो आदमी है, एक काम, एक आदमी उसी काम को दो दिन में कर रहा है और दूसरा उसी काम को तीन दिन में कर रहा है, मतलब एक की एफिशिएंसी ज्यादा है, एक के काम करने का जो रेट है, जो क्षमता है, ठीक है, जो उसकी स्पीड है वो ज्यादा है, दूसरे की कम है। तो खेल किसका है यहाँ पे, एफिशिएंसी का चेंज हो रहा जा रहा है, ठीक है। अब देखो एफिशिएंसी अगर चेंज हो जाएगी ऑब्वियसली टाइम भी चेंज हो जाएगा। मेरी बात समझ रहे हो, मेरी बात समझ रहे हो? मैंने बोला एफिशिएंसी चेंज हो जाएगा अगर आप किसी काम को तीन दिन में कर रहे हो, ये, ये टाइम है तीन दिन, किसी काम को आप तीन दिन में कर रहे हो, ठीक है, और उसी काम को कोई बंदा दो दिन में कर रहा है, दो दिन में कर रहा है, ठीक है। अब देखो एफिशिएंसी ये किसकी ज्यादा है, इसकी एफिशिएंसी ज्यादा होगी, क्योंकि जो अब यहाँ से आप एक, अगर टाइम कम है काम ज्यादा हो रहा है, मेरी बात समझ रहे हो, अगर यहाँ टाइम कम है तो वर्क ज्यादा होगा, अगर टाइम ज्यादा है वर्क कम होगा। इस चीज को आपको ऐसा में आपको समझना है, ठीक है। सिंपल सी बात है, वर्क मैंने बोला ना स्टार्टिंग में मैंने आपको बताया कि जो वर्क होगा वर्क फिक्स होगा, Work आपका हमेशा फिक्स होगा। अगर यहाँ टाइम इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, if time increase, अगर टाइम ज्यादा हो रहा है, ठीक है, तो ऑब्वियसली उसे काम करने में ज्यादा दिन लग रहे होंगे, उसकी एफिशिएंसी कम हो जा रही है। अगर यहाँ पे जो ये टाइम है, टाइम कम है, वर्क उतना ही हो रहा है, मतलब उसकी एफिशिएंसी ज्यादा है, वो एक दिन में ज्यादा काम कर रहा है। मेरी बात समझ रहे हो ना? मान लो आपको 20 पेज लिखने हैं, ठीक है, एक आदमी 20 पेज को 2 दिन में लिख रहा है, दूसरा 3 दिन में लिख रहा है, एफिशिएंसी किसकी ज्यादा है, किसकी, किसका रेट ज्यादा है, कौन ज्यादा काम कर रहा है? ऑब्वियसली 2 डेज वाला, वो जल्दी जल्द ज्यादा रेट से वो काम को कर रहा होगा। इतनी बात आपको क्लियर हो चुकी है, राइट। कितना हो गया, वेट, ओके। देखो बेसिक इंट्रोडक्शन किसी भी चीज का जरूरी होता है, ठीक है। मुझे आज आपको सिंपल बेसिक इंट्रो ही बताना है, बाकी नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं क्वेश्चन आते हैं कि नहीं आते हैं। इसके बाद यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मुलाज होते हैं, ये दो फॉर्मुलाज तो मैंने आपको बता दिया, ठीक है, कि यहाँ से आप एफिशिएंसी निकाल सकते हो, E is equal to W upon T, work upon time, ठीक है, is equal to work upon time, जो ये वर्क होगा उसे आप टाइम से डिवाइड कर लेना। अब यहाँ पे अगर आप टाइम निकालो, ठीक है, क्योंकि किसी किसी क्वेश्चन में हो सकता है कि आपको ये सब करना पड़े, तो ये तो आप सिंपल कर सकते हो, T is equal to W upon E, ठीक है, T is equal to W upon T. Mainly आपको एफिशिएंसी निकालनी होगी, और ये आपको जनरल बुक में नहीं दे रखा होगा, ध्यान से, ये आपको जनरल बुक में नहीं लिखा हुआ होगा, ठीक है, इसलिए मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बता दिया कि कॉन्सेप्ट क्या है। I hope आप लोगों को समझ में चीज आ चुकी होगी, ठीक है, काफी लंबा खींच लिया मैंने ये। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मुलेस टाइप के मैं आपको एक बार, मतलब रूल टाइप के मैं आप एक बार बता देता हूँ कि यहाँ पे रूल क्या होने वाले हैं। ये मिट क्यों नहीं रहा है यार, देखो डिस्टर्बेंस हो रहा होगा I think, है ना, मतलब थोड़ी बहुत आवाज आ रही होगी। अब हम भी क्या कर सकते हैं, लोगों को बोल भी नहीं सकते ना कि चुप हो जाओ, एक तो यार मैं बहुत हल्ला कर दूंगा इधर, ठीक है। <laughs> चलो देखो, अब यहाँ पे जो फर्स्ट आपका रूल हो जाता है, ठीक है, अगर मैं रूल फर्स्ट की यहाँ पे बात कर रहा हूँ, रूल अगर मैं यहाँ पे फर्स्ट की बात करूँ तो फर्स्ट रूल यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो लिखा है मैंने if a man complete a work in X days, ठीक है, चलो ये लिख ही लेता हूँ, लेकिन ना मैं वीडियो को पॉज कर दूंगा फिर आपको दिक्कत नहीं होगी। देखो रूल फर्स्ट है आपका, if a man complete, यहाँ पे ध्यान से सुनना, if a man complete a work in X days then work done in one days equal to one upon X. या इसी को मैंने आपको इफिशियंसी जो कि अभी पहले बताया था, ठीक है, क्या बोला हमने कि एक आदमी किसी काम को एक्स डेज में कर रहा है, कुछ भी वहां पे दे रखा हो एक्स डेज में कर रहा है, तो उसका एक दिन में वो कितना काम कर रहा है वो हो जाएगा वन अपॉन एक्स, ठीक है। या वर्क is equal to मैंने क्या बोला, टाइम इनटू इफिशियंसी, इफिशियंसी मतलब वो कितना काम, उसका रेट क्या है काम करने का। डेफिनेशन में आपको क्या बताया थी कि एक दिन में, एक आवर में, एक सेकंड में वो कितना काम कर रहा है, उसे आप क्या बोल दोगे, उसकी इफिशियंसी बोल दोगे। तो ये फॉर्मूला बन गया आपका वन अपॉन एक्स, ठीक है। बाकी मैंने आपको ये जो मैं अब यहाँ पे लिख रहा हूँ ना, ये मैं आपको ऑलरेडी पहले बता चुका हूँ, ठीक है। अभी इससे पहले मैंने उसी के बारे में बात करी, आपको भले पहले समझ नहीं आया होगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट है, if a man one day work है, किसी भी मैन का एक दिन का वर्क है एक बटे एक्स, ठीक है, सॉरी वन अपॉन एक्स है, तो उसका वो कितने दिन में उसे कंप्लीट कर देगा, वो एक्स डेज हो जाएगा। अगर वहां पे उसका वन डे का, इसका जस्ट अपोजिट है, समझ में आ रहा है, इसका जस्ट अपोजिट है, one upon X, one upon two days वो एक दिन का उसका काम है, ठीक है, एक दिन में कर रहा है, तो वो कितने दिन में करेगा, इसका उल्टा कर दो सीधे। आई बात समझ में? ये दो चीज फॉर्मूले आपके बन गए। नेक्स्ट आप दो देखो, चलो नेक्स्ट देखो अब यहाँ पे क्या है, if efficiency of M one, M one मतलब कोई मैन है, एक आदमी है, ठीक है, कुछ भी यहाँ पे आप लिख सकते हो, लिखा हुआ मिलेगा। If efficiency of M one is X times of M two, ध्यान से सुनना, if efficiency of M one is X times of M two then M one complete work in one upon X time of times of B. समझ आया जो लिखा, ठीक है, क्या लिखा है यहाँ पे देख लो कि जो एफिशिएंसी एम वन के फर्स्ट दो आदमी होंगे वहां पे मानो, ठीक है, एम वन मैंने एक को कह दिया, उसके जो काम करने की एफिशिएंसी है वो एक्स टाइम्स है, किसके, बी के टाइम्स के, वहां पे दो आदमी है, ठीक है, एक जो काम कर रहा है मान लो वो कितने भी दिन में काम कर रहा है, ठीक है, तो वहां पे एम वन की हमने जो एफिशिएंसी बोल रहे हैं, ठीक है, वो उसके एक्स टाइम है, ठीक है, एक्स गुना ज्यादा है। फिर क्या हो जाएगा, देन एम वन कंप्लीट. अब हम उसी एम वन की बात कर रहे हैं कि वो उस काम को पूरे कितने दिन में कर लेगा, तो आपको वहां पे फॉर्मूला लिख लेना है one upon X times of time of B. देखो इसे ऐसे समझो, मैंने आपसे बोला, ठीक है, मैंने आपसे बोला कि M one efficiency of M one is X times of M two, M two की जो एफिशिएंसी है वो मान लो वो है टू, ठीक है, मान लो वो दो दिन में किसी काम को कर रहा है, वो उसकी एफिशिएंसी हो जाएगी, वो उसका रेट हो जाएगा, ठीक है। अब हमने बोला कि एम वन की जो एफिशिएंसी होगी, ठीक है, अगर वो एक्स टाइम्स है एम टू, ठीक है, अब यहाँ पे टू है तो इसका एक्स गुना, मान लो वहां पे वो दो गुना है, तो एम टू क्या हो जाएगा, एम वन का क्या हो जाएगा, टू इंटू टू फोर हो जाएगा, राइट। फिर हमने बोला in one upon X times of times of B, तब वो अगर मैं एम वन की बात करूं, फर्स्ट आदमी की मैं अगर बात करूं कि वो कितने टाइम में उस काम को अकेले, हाँ पूरा कंप्लीट कब करेगा, आप क्या कर दोगे वन अपॉन एक्स, ठीक है, एक्स टाइम क्या है यहाँ पे four into times of time of B, time का भी क्या है यहाँ पे टू है। तो ऐसे आपके यहाँ पे ये इक्वेशन, ये एक्सप्रेशन बनने वाला है। आई बात सुनिए, सिंपल सी बात है, ज्यादा कुछ इसमें है नहीं, राइट। इसके बाद देखो, अगर एक चीज कहीं पे आपको ये भी मिल सकती है कि if M one is two times as efficient as M two, ठीक है, then ratio of time taken to complete work one ratio ये टू हो जाएगा। क्या बोला मैंने आपको, बोला कि दो आदमी है, ठीक है, M one is two times as efficient as M two, ये चीज आपको समझ आ रही है। मैंने बोला कि वहां पे जो फर्स्ट आदमी की एफिशिएंसी है, ठीक है, वो टू टाइम्स, दो गुना ज्यादा है किससे, दूसरे वाले आदमी से, ठीक है। अब उनकी जो काम करने की हम जो टाइम निकालेंगे, मतलब कितने टाइम में पूरा काम कर दे रहे हैं, उसका रेशियो हो जाएगा वन रेशियो टू। ऐसा क्यों हुआ, देखो जो एम टू का था, एम टू का मान लो वो एक दिन में कर रहा था काम, ठीक है, और एम वन की स्पीड उससे दो गुना है, ठीक है, तो वो टाइम लेंगे तो एम वन कम टाइम लेगा ना। जो मैंने आपको देखो, मैंने ये सारा आपको ऑलरेडी स्टार्टिंग वाले जो मैंने बोला ना वो मैं आपको समझा चुका हूँ, ठीक है, ध्यान से सुनना, बहुत सिंपल सी चीज है। देखो मैंने बोला कि एम वन दो गुना काम ज्यादा कर रहा है, किससे, एम टू से, ठीक है, तो वो कितना टाइम लेगा, एम वन कम टाइम लेगा ना भाई, एम वन अगर ज्यादा जल्दी काम कर रहा है तो वो काम करने में कम टाइम लेगा और एम टू ज्यादा टाइम लेगा, इसीलिए वन रेशियो ये टू हो गया। आई बात समझ में, सिंपल सी बात है, ज्यादा कुछ है नहीं। बाकी जब क्वेश्चन करेंगे क्वेश्चन के साथ साथ आपको चीजें क्लियर होती जाएंगी। आपको पहले इस वीडियो को अच्छे से देख लेना तभी आगे बढ़ना, ठीक है। स्टार्टिंग में टफ लग सकता है लेकिन टफ होगा नहीं, राइट।
तो यहाँ पे अभी लास्ट रूल या फॉर्मूला हम इसे कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, if M one complete work in X days, ध्यान से समझना, if M one complete work in X days and M two can do in Y days. यहाँ पे मतलब दो आदमी अलग अलग हैं, उनके जो काम करने की जो एफिशिएंसी है, जि-, जितना टाइम वो काम करने में ले रहे हैं वो भी अलग अलग है। फर्स्ट एक्स डेज ले रहा है और सेकंड वाई डेज ले रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे then one day combine work of M one and M two, उन दोनों का जो कंबाइन वर्क होगा वो कितना टाइम लेंगे वो चीज हमें बतानी है। क्या कंबाइन मतलब जब दोनों एक साथ काम करेंगे। अभी देखो, अभी हमने क्या बोला, एम वन का जो एफिशिएंसी है वो अलग है, एम टू की एफिशिएंसी अलग है। हमने उन दोनों की कंबाइन बोल दिया कि वो कंबाइन क्या वर्क करने वाले हैं वन डे में, ठीक है। वन डे, एक दिन में वो कितना काम करेंगे, दोनों के मतलब हम एक साथ एफिशिएंसी निकाल रहे हैं, तो ये हो जाएगा one upon X plus one upon Y, ठीक है, मतलब जो उनके डेज होंगे, राइट। फिर अगर हम M one and M two can complete work, उनका अभी हमने एक दिन का निकाला, अब अगर हम उनका कंप्लीट वर्क कि वो कितने टाइम में कर लेंगे, तो वो हो जाएगा आपका क्या, X into Y upon X plus Y days. It is clear, X into Y into X plus Y days, ये इस टाइप का फॉर्मूला है। या बाकी जब हम क्वेश्चन करेंगे तो वहां पे मैं आपको उसका बेसिक फंडा भी बता दूंगा, ठीक है, कि आपको कैसे क्वेश्चन को रीड करके उससे टैकल करना है, राइट। अभी ये हमने आज बेसिक इंट्रो सीखा, I don't know कि ये आपको समझ आएगा कि नहीं आएगा, ठीक है, समझ तो आ ही जाएगा, ठीक है। फिर भी देखना, अगर समझ आएगा तो ठीक है, नहीं तो फिर से मैं इस पे लेक्चर ले लूंगा, ठीक है, क्योंकि I think थोड़ी माहौल ऐसा ही है, मुझे इरिटेशन टाइप की भी हो रही है, ठीक है, ऑनेस्टली बोल रहा हूँ। बाकी देखते हैं, चीज़ें हमेशा हमारे अकॉर्डिंग नहीं होंगी, ठीक है। कोई भी आपका सजेशन होगा तो <laughs> ज़रूर बता देना मुझे, राइट। और यही था आज का वर्क एंड टाइम। पहले मैं क्वेश्चन भी लेके आ रखा था, अभी दिखाऊंगा नहीं, ठीक है। देखो मैं आपके नोट्स बना के रखता हूँ, ठीक है, लेकिन मैं नोट्स किसी को शेयर नहीं करता। क्यों? क्योंकि जब तक खुद के नोट्स नहीं बनाओगे तब तक तुम्हें समझ नहीं आएगा। और देखेंगे ना आपके कोई नोट्स शेयर कर लेता है, अरे ऐसे पढ़ना होता तो बुक से ही पढ़ लेते, ठीक है। नोट्स इसलिए मैं किसी को शेयर नहीं करता। आपको जो बोला जा रहा है वो लिखो और अपने हिसाब से लिखो, ठीक है। जब तुम अपने माइंड से लिखोगे ना वो चीज़ तुम्हें याद हो जाएगी, तुम्हें समझ आ जाएगी, ठीक है। तो बाकी आप क्वेश्चन कल ही करेंगे या जब भी वीडियो आएगी, ठीक है। आप लोग इसका ये मेरी वीडियो बनाने का मेन ये था कि आपका एक फ्लो बन जाए, आप ये ना सोचो कि सर पता नहीं कहाँ भाग गए, ठीक है। इसलिए मैंने ये वीडियो शायद जल्दीबाजी में ही बना रहा हूँ। अभी देखो प्रॉपर सेटअप भी नहीं करा है, ठीक है। प्रॉपर सेटअप एक तो, एक तो बिजी काम थोड़ी ज़्यादा हो गया था, ठीक है। बाकी देखते हैं क्या सीन होता है, अब तो फ्लो ही बन रहा है। बाकी इसमें बता देना कि ज़्यादा क्या क्या चीज़ इसमें और इम्प्रूवमेंट करना है और नॉइज़ वगैरह का क्या सीन है, वो चीज़ आप मुझे बता देना। समझ आए तो वही बताना, नहीं आए तो वही बताना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कॉन्सेप्ट के साथ। सीखते रहिए Untold Concepts के साथ। Wish you all the very best, be happy.